हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल total help पे। तो दोस्तों आज की टॉपिक है कि हम इस टाइम पे 3G, 4G या 5G कौन सा फ़ोन लें जो हमारे लिए बेस्ट हो। तो जाहिर सी बात है 3G तो कोई लेगा नहीं, क्योंकि 3G का तो ज़माना रहा नहीं। तो अब बात रही 4G और 5G की। तो इन दिनों में से आप किसको लेना उचित समझते हैं, 4G को या 5G को? तो दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा 4G को। आप में से कई लोग होंगे, कई लोग सोच रहे होंगे कि अरे इस टाइम पर 4G क्यों, अब तो 5G आने वाला, तो मैं 5G ही फ़ोन लूँगा। तो दोस्तों बात ऐसी है कि आपको पता है कि अभी कई जगह हमारे 5G के नेटवर्क आए ही नहीं हैं और आएंगे भी नहीं कई टाइम तक, और आ भी गए तो कई कई जगह पहले बड़ी बड़ी सिटियों में आएंगे और इधर छोटी में तो शायद कुछ समय बाद ही सर्विस मिलेगी। तो इसमें होगा क्या, अगर आप 5G phone लेते हैं, 5G phone लेते हैं तो उसमें क्या होगा कि यहाँ सर्विस तो पहले है नहीं, अगर आएगी भी तो बहुत लेट आएगी। तो आजकल देखा यह गया है कि ज़्यादातर लोग फ़ोन ख़रीदते हैं न्यू और उसके बाद 2, 3, 4, 6 ज़्यादा 1 ईयर, इसके बाद वो फ़ोन को क्या कर देते हैं, एक्सचेंज कर देते हैं। जिससे होता क्या है कि वो अगर 5G phone लेंगे तो उनने पैसे तो 5G के ही दिए, लेकिन 5G use ही नहीं कर पाए, और वो फ़ोन जिसको भी आप वो सेल करेंगे या एक्सचेंज करेंगे, और जब 5G आ चुका होगा तो वो पैसे, उसका फ़ायदा वो अगला बंदा उठा रहा होगा और आपके खाली पैसे गए होंगे। तो मैं सजेस्ट यही करूँगा कि आप 4G ही फ़ोन लें जब तक पूरे तरीके से नेटवर्क बिछ नहीं जाते, आ नहीं जाते। तो उससे आपका होगा क्या, आपका पैसा भी बचेगा और फ़ोन भी आप एक्सचेंज करते रहेंगे तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर हाँ, जैसे कई लोग ऐसा होता है कि वो बदल सकते हैं, उन पर क्या चीज़ बोलते हैं, इतनी है कि पैसे वो हर दूसरे दिन, 1 महीने, 2 महीने या 6 महीने में बदल सकते हैं, उनके लिए तो खैर कुछ नहीं कहा सकता, वो तो करें। लेकिन जो सोच समझ के फ़ोन लेते हैं बहुत समय बाद, तो वो ऐसा ही करें कि 5G में पैसा ना डालें, उससे बढ़िया 4G में डालें। 4G डालेंगे तो आपके लिए वो फ़ोन बेस्ट होगा। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि आप 4G ही लें। 4G एक अच्छा फ़ोन ले लें जो टिकाऊ हो, उसमें आपको प्रॉफिट होगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मेरी वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, और नेक्स्ट वीडियो किस बारे में चाहिए ये भी मुझको ज़रूर बताएं, तो मैं आपके लिए उसी से रिलेटेड बहुत ही अच्छी अच्छी ऐसे ही जानकारी वाली वीडियो लाते रहूँगा। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और कमेंट ज़रूर करना, जिससे होगा क्या कि आपके कमेंट से ही हम आगे कौन सी वीडियो और हमारी वीडियो ये आपके लिए कितनी हेल्पफुल रही है वो देख करके आपके लिए वीडियो तैयार करेंगे।